Hello guys, my name is Amit और एटीएफ में आपका स्वागत है। और EPFO MCQ series में हम आगे बढ़ रहे हैं। Current Affairs का ये आठवां लेक्चर है, ठीक है। MCQ सीरीज़ है। इससे पहले मैंने इकोनॉमी के बनाए हैं, Economic Survey के जो है दो लेक्चर बनाए थे अभी रिसेंटली दो दिन पहले ही, और अकाउंटिंग के, इंडस्ट्रियल रिलेशंस के, Labour Laws के, इन सभी के MCQs के लेक्चर मैंने बनाए हैं। और Current Affairs की सीरीज़ में आठवां लेक्चर है, तो कोई भी लेसन मिस आपको नहीं करना है। आप लेक्चर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा ये कितना इंपॉर्टेंट है, और लास्ट टाइम में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल जो है वो साबित होने वाले हैं, जैसा कि स्टूडेंट्स मुझे बता रहे हैं। तो नए स्टूडेंट्स इसको सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि जो भी आपका लेसन आता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, और पीडीएफ जो है वो इस टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएगा। इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है नीचे, और कमेंट सेक्शन में भी आपको ये पिन में मिल जाएगा। तो इसको सब्सक्राइब कर लें और पीडीएफ यहाँ से आप ले सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, SDRF has been constituted under the section 48 1A of the Disaster Management Act 2005। देखो, एक तो नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स जो अथॉरिटी एनडीएमए है, मैनेजमेंट एनडीएमए मैनेजमेंट अथॉरिटी है वो, उसके अंडर फंड होता है। तो एनडीआरएफ ऐसे ही स्टेट के लिए एसडीआरएफ होता है, तो इसी एक्ट के अंदर ही एस्टेब्लिश होते हैं। और तेरहवां फाइनेंस कमीशन जो था उसके रिकमेंडेशन के ऊपर ही इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, याद रखिए। It is not audited by CAG. देखिए, बहुत सारी बातें जो है पीएम केयर्स फंड के ऊपर जो आई थी कोरोना के टाइम पर, जो है उसके अंदर बहुत सारा फंड आया था, और सरकारी कर्मचारी, सेना, बहुत हर डिपार्टमेंट से जो है लोगों ने फंड पीएम केयर्स में दिया था। तो उसके रिगार्डिंग बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे। तो एसडीआरएफ, एनआर, एनडीआरएफ जो है इनके ऊपर भी क्वेश्चन जो है UPSC जरूर से पूछेगा। तो क्या ये ऑडिट नहीं होता है? पीएम केयर्स वाला तो नहीं कर सकती है कैग ऑडिट, क्या इसको भी नहीं कर सकती है? नहीं, ये होता है इसका ऑडिट एवरी ईयर कैग इसका ऑडिट करती है। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट एंड सेकंड ए, तीसरा इसमें गलत है। ये देखो, सेक्शन 48 1A है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, तेरहवें फाइनेंस कमीशन का रिकमेंडेशन था, और कैग इसको जो है ऑडिट करता है। ये प्राइमरी फंड है जो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास में अवेलेबल रहता है, और इसमें सेंटर जो है 75% कंट्रीब्यूट करता है, एलोकेट करता है जनरल कैटेगरी स्टेट्स के लिए, मतलब जो नॉर्मल सारे स्टेट्स हैं, और बाकी जो हिली एरियाज हैं, यूटीज़ हैं या स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं, उनको 90% फंड देता है, बाकी वो खुद अरेंज करते हैं, बाकी के जो टेन परसेंट हैं। अभी इसमें कौन कौन से डिजास्टर कवर्ड हैं? साइक्लोन है, ड्राउट है, अर्थक्वेक है, फायर है, फ्लड है, सुनामी है, हेलस्टॉर्म है, लैंडस्लाइड है, एवलांच है, क्लाउड बर्स्ट है, पेस्ट अटैक है, फ्रॉस्ट है, कोल्ड वेव्स हैं। ये सारे ही बड़े स्केल पे डैमेज करते हैं, लाइफ्स और इकोनॉमिक लॉसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। लोकल डिजास्टर्स भी आ सकते हैं, तो स्टेट गवर्नमेंट जो up to ten percent fund in funds का यूज़ कर सकती है लोकल डिजास्टर के लिए।
ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर जो है वो नोटिफाई करती है कुछ डिजास्टर्स को, और जो नोटिफाई उसमें नहीं हुए हैं लेकिन वो डिजास्टर का रूप ले रहा है स्टेट में, तो अप टू टेन परसेंट उस पर भी खर्चा स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है। नेक्स्ट है इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन। इसने एक लिस्ट कंपाइल की थी और उसके अंदर का इंडिया का एक सौ तिरपनवां रैंक आया है एक सौ नब्बे देशों में से। किस चीज में? In the percentage of women in the lower house of the world parliaments. जैसे लोकसभा इंडिया में है तो उसके अंदर जो है रिप्रेजेंटेटिव्स हैं सारे देश से आए हैं, और ये बिल्कुल आ, आ, इसमें कोई सबूत नहीं चाहिए, ये बिल्कुल ही ओपन बात है कि विमेन का जो पार्टिसिपेशन है वो काफ़ी कम है, रिप्रेजेंटेशन जो है एज अ विमेन कैंडिडेट वो बहुत कम है इस देश के अंदर। तो पैट्रियार्की जहां पर बात करें तो वो पार्लियामेंट में बिल्कुल अपेरेंटली विजिबल है। तो ये चीज़ जो है पॉइंट आउट होती है। और इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन जो है वो बहुत दशकों पुरानी एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है और उसके लिस्ट में एक सौ तिरपनवां स्थान इंडिया का है। आर्टिकल 243 डी जो कॉन्स्टिट्यूशन का है वो इंश्योर करता है participation of women in Panchayati Raj institutes PRIs by mandating not less than 50% या हाफ रिजर्वेशन फॉर विमेन। क्या ऐसा है? 50% रिजर्वेशन की क्या बात करता है? नहीं, ये गलत है। कुछ स्टेट्स में 50% दिया है, खुद से दिया है, लेकिन ये जो आर्टिकल है इसके अंदर वन थर्ड की बात है कि एटलीस्ट वन थर्ड जो है वीमेन कैंडिडेट्स होने चाहिए जो इलेक्ट होते हैं और जो चेयरपर्सन के पोस्ट पर पहुंचते हैं, तो वो वन थर्ड कम से कम फीमेल होनी चाहिए। और उसके अंदर वो जो बा, बाकी बैकवर्ड ग्रुप्स जितने भी आते हैं वो भी उसमें शामिल होंगे, मतलब किसी भी कैटेगरी से आए लेकिन वो वन थर्ड तो फीमेल होंगी होंगी। तो ये गलत हो गया, फर्स्ट सही हो गया, ओनली वन इसका करेक्ट आंसर है। ये देखो आईपीयू इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है नेशनल पार्लियामेंट्स की, इंडिया भी इसकी मेंबर है, इंडियन पार्लियामेंट, और अठारह सौ नवासी में पेरिस में एस्टेब्लिश हुआ था। वहाँ के स्टेटमेंट स्टेट्समैन थे, मतलब फेमस पॉलिटिशियन थे, फ्रेडरिक पैसे फ्रांस के थे, और यूएन के साथ ही मिलकर काम करता है। रीजनल पार्लियामेंट्री ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं और इंटरनेशनल इंटर जो गवर, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके साथ भी मिलकर काम करता है। तो यूनिक प्लेटफॉर्म है जिसमें ट्रांस बाउंड्री, मतलब कि अलग अलग देशों की जो पार्लियामेंट्स अपने अपने व्यूज़ देती हैं, पॉलिसी ओपिनियंस देती हैं, पॉलिटिकल ओपिनियन ओपिनियंस देती हैं, उसके ट्रेंड जो है ये एनालाइज करते हैं। 179 कंट्रीज मेंबर हैं, तेरह रीजनल पार्लियामेंट्री असेंबलीज हैं, एसोसिएट मेंबर्स हैं, इंडिया मेंबर है, हेडक्वार्टर इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अब बात है इंडिया के अंदर प्रोविजंस की, तो एक तो विमेन रिजर्वेशन बिल है 2008 में जो आया था, और उसमें ये कहा कि जो lower house of the parliament है लोकसभा, उसके अंदर वन थर्ड जो है वो फीमेल्स के लिए रिजर्व होंगी।
और ऐसे ही स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज जो होती हैं, विधानसभा के चुनाव जो होते हैं, उनके अंदर वन थर्ड जो है वो उनके लिए रिजर्व होंगी। और article one two forty three D जो है वो ये बोलता है कि not less than one third, thirty three percent जो है फीमेल्स होनी चाहिए। नेक्स्ट है India has no clear refugee protection policy, क्या ये बात सही है? यस, ये बात करेक्ट है। इंडिया की कोई क्लियर रेफ्यूजी प्रोटेक्शन पॉलिसी नहीं है, क्योंकि इंडिया एक ऐसा देश है जहां दुनिया में शायद हजारों सालों की हिस्ट्री देखें तो सबसे ज़्यादा रिफ्यूज लेने लोग आए हैं। तो बहुत गजब का मिक्सअप है, दुनिया में कहीं इतना रेशियल मिक्सअप नहीं मिलता जितना इंडिया में है। तो ये चीज़ होने के बावजूद भी और बहुत सारी चीज़ें जो है कंट्रोवर्शियल होने के बावजूद भी इंडिया में क्लियर रेफ्यूजी प्रोटेक्शन पॉलिसी अभी तक नहीं बन पाई है, इस पर काम चल रहा है। और लार्ज नंबर ऑफ रेफ्यूजीज को जो है फिर भी हम असाइलम देते हैं, नेबरिंग कंट्रीज के हम देते हैं। तो ये बात करेक्ट है। Though India is not a party to the UN refugee convention, देखो यूएन रेफ्यूजी कन्वेंशन है और इसके जो है 67 के जो वो रूल्स भी हैं जो बने हुए हैं, तो दोनों का ही इंडिया पार्टी नहीं है, बिल्कुल सही है। लेकिन जो ह्यूमन राइट्स का डिक्लेरेशन है 48 का, उसका इंडिया पार्टी है, और ऐसे ही इंटरनेशनल कोवेनेंट है सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स का, उसका भी इंडिया मेंबर है। तो ये बात करेक्ट है। लेकिन रेफ्यूजी कन्वेंशन का इंडिया पार्टी नहीं है, इसलिए अभी तक जो है हमें एक तरह से थोड़ा सा रिलैक्सेशन इसमें मिला हुआ है, ये मान लीजिए, या फिर हमने कोई स्ट्रिक्ट स्टेप्स अभी तक इस मामले में नहीं उठाए हैं। तो उसका मेजर कारण यही है कि इंडिया यूएन रेफ्यूजी कन्वेंशन का जो है पार्टी नहीं है। तो आंसर इसका होगा सी बोथ। मणिपुर हाईकोर्ट ने जो है पिछले दिनों ऑब्जर्वेशंस किए थे और यही बताया था कि no clear refugee protection policy India के लिए, लेकिन फिर भी हम असाइलम देते हैं। और जो यूएनएचसीआर जो है, यूनाइटेड नेशंस की जो बॉडी हाई कमिश्नर जो ऑफ रेफ्यूजीज का जो ऑफिस है, उसका जो रिकॉग्निशन है असाइलम सीकर्स के लिए, जो उनका स्टेटस वो बताते हैं, तो उसका हम रिस्पेक्ट हमेशा करते रहे हैं। और म्यांमार, अफगानिस्तान, इन सभी से जो है लोग इंडिया में बहुत आते हैं। इंडिया पार्टी नहीं है रेफ्यूजी कन्वेंशन का, लेकिन इनका पार्टी है। आर्टिकल 21 जो है वो एक चीज जो है बताता है। देखो ये एकदम क्लियरली वर्ड्स में तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन इंटरप्रेट जब करते हैं, सुप्रीम कोर्ट जब करता है उसको, तो ये चीज क्लियर होती है कि राइट ऑफ नॉन रिफाउलमेंट, ये क्या चीज है पूछ सकते हैं आपसे। ये वो प्रिंसिपल है इंटरनेशनल लॉ के अंदर जो कहता है कि कोई भी पर्सन जो है, कोई भी इंसान जो है, वो अपनी खुद की कंट्री से भाग के आ रहा है, जान बचा के आ रहा है, तो उसको दोबारा उसकी कंट्री में हम फोर्सफुली नहीं भेजेंगे। ये होता है क्योंकि हर, हर देश को अपनी इनसिक्योरिटी होती है, क्योंकि बाहर के लोग अगर आने लग जाएंगे तो ऑब्वियसली रिसोर्सेज जो है वो बांटने भी पड़ेंगे और उनको जो है जगह भी देनी पड़ेगी, सब कुछ जो है वो पार्ट एंड पार्सल एक तरह से हो जाते हैं। प्रैक्टिकली, ऑफिशियली हो सकता ना हो लेकिन प्रैक्टिकली हो जाते हैं, तो उनको सुविधाएं देनी पड़ती है। तो ऐसे में सब विरोध करते हैं, जो लोकल्स हैं खासकर वो विरोध करते हैं।
तो ऐसे में हर देश में एक चीज़ देखी जाती है कि जो भी रिफ्यूजीज आते हैं उनके अगेंस्ट में एक नेगेटिविटी खड़ी होती है और मूवमेंट्स खड़े होते हैं और उनको वापस से भेजने की का प्रेशर होता है। तो नहीं भेजा जाए, यही नॉन रिफाउलमेंट की पॉलिसी है। तो ये इंटरप्रिटेशन आर्टिकल 21 का है, ठीक है, ये कुछ एक्सपर्ट्स ने बताया है ऐसा। और इंडिया और म्यांमार की बात करें तो 1643 किलोमीटर का बॉर्डर है और फैमिलियल टाइल्स टाइज भी हैं हमारे। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि फ्री मूवमेंट रजीम भी है हमारा इंडिया और म्यांमार के बीच में। मतलब कि इसमें यह है कि जो हिल ट्राइब्स होती हैं, हिली एरियाज हैं बॉर्डर पे, हिल ट्राइब्स हैं, तो वो सिटीजन ऑफ इंडिया हो चाहे सिटीजन ऑफ म्यांमार हो, अब बॉर्डर के दोनों तरफ 16 किलोमीटर तक के एरिया में जो भी रहते हैं तो वो बॉर्डर क्रॉस कर सकते हैं। उनको एक बॉर्डर पास मिलेगा, एक साल की वैलिडिटी होती है उसकी और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसको इशू करती है और वो अप टू टू वीक्स, पंद्रह दिन तक लगभग चौदह पंद्रह दिन तक जो है वो रह सकते हैं, दो वीक्स तक रह सकते हैं पर विजिट। तो ये पास उनका बनेगा और वो एक साल तक इसको इसके थ्रू आ जा सकते हैं, दोबारा रिन्यू भी होता है वो। तो फ्री मूवमेंट रजीम है हमारा म्यांमार के साथ में। सबसे बड़ा बॉर्डर जो है वो अरुणाचल प्रदेश का है 520 किलोमीटर का, उसके बाद मिजोरम का है 510 का, फिर मणिपुर का है तीन सौ अठानवे का, फिर नागालैंड का है। तो ये नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं। नेक्स्ट है communications compatibility and security agreement. ये एग्रीमेंट किसके किस किसके बीच में है? इंडिया तो एक पार्टी है ही इसमें, दूसरा कौन है? तो देखो ऐसे आप पूरा पढ़ोगे, मैंने थोड़ा सा इसको घुमाया है क्योंकि नॉर्मली हम सुनते एक दूसरा वर्ड है और उससे पहचानते हैं, लेकिन ये उसका फुल फॉर्म है। तो ये वही कोमकासा है, C O M C A S A, COMCASA agreement. जैसे लेमोआ, बेका, कोमकासा, ये सारे यूएस के साथ में हमारे एग्रीमेंट हैं। तो इसका आंसर होगा ए, यूएसए। यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने अभी अप्रूव किया है छह P eight I patrol aircraft को, और ये जो एयरक्राफ्ट है long range maritime reconnaissance and anti submarine warfare aircraft है, बहुत इंपॉर्टेंट है, नीड बहुत बड़ी है इंडिया को इसकी। और बोइंग कंपनी जो है वो बनाती है पी एट ए पोसाइडन एयरक्राफ्ट, ये उसी का एक वर्जन है, ठीक है। इसका स्पीड 907 किलोमीटर पर आवर तक है और ऑपरेशनल रेंज इसकी है 1200 नॉटिकल माइल्स की। तो ये थ्रेट्स को डिटेक्ट कर सकता है और न्यूट्रलाइज कर सकता है, ठीक है, मतलब वो इंडिया के शोर तक पहुंचे उससे बहुत पहले ही ये काम अपना कर सकता है। तो इंडियन नेवी जो है वो इसकी पहली कस्टमर है, फर्स्ट इंटरनेशनल कस्टमर है। 2009 में ही बन गई थी कस्टमर और पी एट एयरक्राफ्ट की, और ये पी एट आई है। अब कोमकासा एग्रीमेंट जो है वो है communication compatibility and security agreement. ये एक लीगल फ्रेमवर्क देता है किस चीज़ का, कि जो कम्युनिकेशन सिक्योरिटी इक्विपमेंट है जो हम यूएस से ले रहे हैं, तो उसके लिए लीगल फ्रेमवर्क ये ट्रांसफर करता है।
ठीक है, तो उसमें क्या होता है, एक तो जो है इक्विपमेंट्स दिए जाएंगे, फिर उनको चलाने के लिए जो है टेक्निकलिटीज़ होती हैं बहुत सारी, उनको यूज़ करने के लिए कुछ चीज़ें जो है यूटिलिटीज़ हैं उनको यूज़ करने के लिए, तो अमेरिका जो है अपनी कंडीशंस रखता है उसके साथ में, तो अग्रीमेंट उसी के लिए है, ये कम्युनिकेशन कंपैटिबिलिटी का अग्रीमेंट है ये, ठीक है। तो उन दोनों की जो फोर्सेज हैं उनके बीच में इंटरऑपरेबिलिटी इससे होती है, तो ये है। और चार फाउंडेशनल अग्रीमेंट हैं जो यूएस के साथ हमारे हुए हैं, ठीक है, वो आपको पता ही है, ये अभी हम देखते हैं नेक्स्ट पेज पे दे रखे हैं। एक तो देखो यूएस और उसके जो पार्टनर्स हैं उनके बीच में कौन सा, जैसे पार्टनर जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, तो उनके बीच में कौन से होते हैं, एक जीसोमिया होता है, general security of military information agreement, ठीक है, इंडिया ने साइन किया 2002 में। एक लेमोआ है जो 2016 में इंडिया ने साइन किया, लॉजिस्टिक्स के लिए ये एमओए है। और एक है सिस्मोआ। अब सिस्मोआ तो और देशों के साथ में है, इंडिया के साथ में जो स्पेसिफिक इसका एक वर्जन है वो है COMCASA, communications compatibility and security agreement. और एक है BECA, basic exchange and cooperation agreement, तो इंडिया ने इसको 2020 में साइन किया है, कोमकासा को 18 में साइन किया था, सबसे पहले जीसोमिया साइन हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है network for greening the financial system is established by RBI recently. क्या ये बात करेक्ट है? Network for greening the financial system, देखो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट नेटवर्क है और ये एक ग्लोबल नेटवर्क है। आरबीआई इसका मेंबर बना है, अभी आरबीआई ने इसको एस्टैब्लिश नहीं किया है, तो ये गलत है। It aims to analyse the consequences of climate change for the financial system and to redirect global financial flows in order to enable low carbon economic growth. ये बात बिल्कुल करेक्ट है कि ये एम इसी चीज़ को करता है कि भाई एक तो कॉन्सिक्वेंस क्या होंगे क्लाइमेट चेंज के और उसके फाइनेंशियल कॉन्सिक्वेंस जो है ना उसकी बात है। अब ये जो इशू है फाइनेंशियल कॉन्सिक्वेंस का, इसकी बात जो सी ओ पी 21 2015 में हुई थी उसके बाद से बहुत ज़्यादा हो रही है, उससे पहले भी चल रही थी लेकिन उसके बाद ही ज़्यादा ही हो, इंपॉर्टेंट हो गई है, क्योंकि जो इकोनॉमिक लॉस है, जो इम्पैक्ट उसका फाइनेंशियल है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। क्योंकि एक तो वो नुकसान है, दूसरा अगर हम ऐसी टेक्नोलॉजीज अपनाएं तो उसके अंदर भी हमें अलग से फाइनेंसेस चाहिए कि जो क्लाइमेट चेंज के इस इशू से लड़ सकें, ठीक है। तो ओनली टू इसका करेक्ट आंसर होगा बी, पहला इसमें गलत है। ये देखो आरबीआई ने ज्वाइन किया है network for greening the financial system. अब सेंट्रल बैंक्स हैं देशों के, वो इसके जो है मेंबर्स हैं इस नेटवर्क के, और इससे आरबीआई कहता है कि हम काफ़ी लर्न करेंगे इसकी मेंबरशिप से कि ग्लोबल एफर्ट कैसे चल रहे हैं क्लाइमेट फाइनेंस के, और उसमें हम क्या इसमें जो है स्टेप्स ले सकते हैं। तो ये सेंट्रल बैंक्स का और सुपरवाइजरी एडवाइजरी अथॉरिटीज़ का जो एक ग्लोबल नेटवर्क है, ठीक है, और ये एडवोकेट करता है कि ज़्यादा सस्टेनेबल फाइनेंशियल सिस्टम कैसे डेवलप हो हर देश के अंदर।
ये है एक पेरिस वन प्लैनेट समिट हुआ था दिसंबर 2017 में, उसमें ये क्रिएट किया गया था और फ्रांस ने ही इसको होस्ट किया था। ठीक है, क्लाइमेट फाइनेंस की अगर बात करें तो इसका मतलब यह है कि जो लोकल, नेशनल और ट्रांसनेशनल फाइनेंसिंग जो होती है क्लाइमेट चेंज, जो क्लाइमेट का जो सारा इशू है उसके अंदर जो होती है, तो ये पब्लिक भी होती है, प्राइवेट भी होती है और अल्टरनेटिव सोर्सेज ऑफ फाइनेंसिंग से भी होती है। अब ये काम किस चीज़ के लिए करती है क्लाइमेट फाइनेंस, कि जो क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग जो मिटिगेशन, मतलब उसको कम करने के जो प्रयास हो रहे हैं और टेक्नोलॉजी, नई टेक्नोलॉजीज अडेप्ट करने के जो स्टेप लिए जा रहे हैं, उनके लिए फाइनेंशियल सपोर्ट कैसे मिले, यही क्लाइमेट फाइनेंस का सारा मुद्दा है। नेक्स्ट है global risk report is released by ECOSOC. देखो इकोसोक एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है पार्ट है यूएन ग्रुप का, तो क्या इसका ये रिपोर्ट है? नहीं, तो ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट है ये, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का है, इसका नहीं है। अब इसके अंदर क्या टॉप थ्री रिस्क जो हैं लाइकलीहुड जिनका बताया गया है अगले दस सालों के अंदर, देखो इसमें अलग अलग बताया है कि एक तो अगले दो साल के लिए बताया है, एक अगले पाँच साल के लिए बताया है और एक अगले दस साल तक के लिए बताया है। मतलब ये उसके वो हैं अजम्पशंस हैं, या फिर ये मान लीजिए कि ये बताया कि ये लाइकली ये हैं, ये चीज़ें इंपैक्ट करेंगी। तो टॉप थ्री रिस्क क्या climate action failure, extreme weather और ह्यूमन एनवायरनमेंट चेंज बताया है। ये ऐसी बात करेक्ट है। दस सालों की बात करें, लॉन्ग टर्म की बात करें, तो ये तीन बड़े इश्यूज हैं जो इंपैक्ट डालने वाले हैं, जो बड़ी ग्लोबल रिस्क होंगी। ठीक है ना, रिस्क नहीं है, रिस्क होता है, कई लोग रिस्क बोलते हैं इसको। ठीक है, तो ये ओनली टू इसका करेक्ट आंसर होगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, तो ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो बॉडी है, इंपॉर्टेंट बॉडी है, छठा इसका, सॉरी सोलवा इसका एडिशन आया है ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट का। और ग्लोबल रिस्क परसेप्शन एक सर्वे होता है, उसके बेसिस पे ये रिपोर्ट बनाई जाती है। शॉर्ट टर्म रिस्क बताई है इन्फेक्शियस डिजीज जो कि अभी कोरोना चल रहा है, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स और लाइवलीहुड डिजीजेस, ये तो ये शॉर्ट टर्म है। और थ्री टू फाइव ईयर में आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रेकडाउन, ये भी दिक्कत आने वाली है क्योंकि सबसे बड़े चैलेंजेस आईटी सेक्टर में मिल रहे हैं और उसी पे सब टिकने टिक गया है एक तरह से। तो ये हो सकता है एसेट बबल बर्स्ट, मतलब कि जो फाइनेंशियल इश्यूज चल रहे हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड, सारी बड़ी इकॉनमी जो है, छोटी इकॉनमी सब स्ट्रगल कर रही हैं, वर्ल्ड ग्रोथ है नहीं, और जो एसेट्स हैं बैंकों में एनपीएस होते जा रहे हैं, एसेट्स के लिए बड़े चैलेंजेस हैं। तो एसेट बबल बर्स्ट ये है क्योंकि चीज़ें जो हैं वो होप्स पे चलती हैं बड़ी फाइनेंसिंग में, और जब वो नेगेटिविटी आती है तो एक बबल बर्स्ट होता है। ठीक है, प्राइस इंस्टेबिलिटी, ये एक मीडियम टर्म का बड़ा रिस्क है। अगले बड़े पाँच से दस साल की बात करें तो देखो स्टेट कोलैप्स, मतलब स्टेट्स ही कई फेल होते हो रहे हैं। बहुत सारे देश ऐसे हैं जैसे कगार पे चल रहे हैं कि वो कोलैप्स हो जाएंगे जल्दी, ठीक है। वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, ये है कोई बड़ा चैलेंज खड़ा होता है, सिक्योरिटी चैलेंज देशों के बीच में, तो बहुत बड़े जो इश्यूज खड़े होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा इशू बड़ा बड़ा मुद्दा है एटम बॉम्ब्स का, मास डिस्ट्रक्शन के वेपन्स का, केमिकल वेपन्स, बायोलॉजिकल वेपन्स, इन सब का। और कोई भी अगर बड़ी लड़ाई थर्ड वर्ल्ड वॉर अगर होती है तो इनका यूज़ सबसे पहले होगा, तो वहाँ ह्यूमैनिटी के लिए सबसे बड़ा चैलेंज ही हो गए हैं। और बायोडाइवर्सिटी लॉसेस जो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है और हमारे सारे ही एग्जिस्टेंस को खतरे में डालता जा रहा है, ठीक है। तो ये है, ये लॉन्ग टर्म, मीडियम टर्म और शॉर्ट टर्म है। लेकिन फिर भी जो बाय इम्पैक्ट बताया है ना, वो है climate action failures, infectious disease और वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। ये बाय इम्पैक्ट मतलब इनका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, ये ये करंट में चलने वाले वो हैं ये। नेक्स्ट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ कौन से कौन से इश्यूज हैं वो जुड़े हुए हैं, इनमें से आपको बताना, चार दिए हुए हैं कौन से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से एसोसिएटेड हैं। दावोस एजेंडा समिट, देखो दावोस का नाम आते ही आप वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कर देना, स्विट्जरलैंड में जगह है ये दावोस, और वहां पर इसका जो है एजेंडे की सारे मीटिंग्स होती है, समिट्स होते हैं। तो ये बात करेक्ट है, इससे जुड़ा हुआ इशू है। ग्रेट रीसेट इनिशिएटिव, ये एक नया इशू है, अभी इसके बाद चल रही 2021 में, कि जो कोरोना के कारण जो बहुत बड़ा डिजास्टर जो आया है और जो इकोनॉमीज के एक तरह से क्रैश कर गई है, तो दोबारा से रीसेट करना है कैपिटलिज्म को भी और इन सारे मॉडल्स को भी, और इकोनॉमीज को दोबारा से रीसेट करना है, आगे लेके जाना है, खड़ा करना है दोबारा से। तो ग्रेट रीसेट इनिशिएटिव जो है वो अभी वाला जो रिसेंट दावोस एजेंडा चल रहा है उसके अंदर इसकी बात हुई है, ग्रेट रीसेट इनिशिएटिव लिया जा रहा है, लॉन्च किया जा रहा है। फ्यूचर ऑफ जॉब्स रिपोर्ट, ये भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही जारी करता है, तीसरी इसकी रिपोर्ट आई थी अभी। और एक बहुत इंपॉर्टेंट है सेपी, जिसकी बहुत बहुत बात हो रही है कोरोना के टाइम पे, coalition for epidemic preparedness and innovation, CEPI. ये सेपी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के दौरान ही, इसके समिट के दौरान ही लॉन्च हुआ था, तो इसका फाउंडिंग एक तरह से ग्रुप है। तो ये सारे ही डी ऑल इसका आंसर होगा, सारे ही इससे जुड़े हुए हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से। ये देखो जिनीवा कैंटन कॉलोनी में ये है स्विट्जरलैंड में, और ये इंटरनेशनल एनजीओ है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक इंटरनेशनल एनजीओ है। क्लोज श्वाब नाम के एक आदमी है जो इसके जो है चेयरपर्सन भी हैं फोरम के, और इन्होंने 1971 में इसको फाउंड किया था। पहले तो ये यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम के नाम से ये स्टार्ट हुआ था, फिर ये 87 में जो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में इसका नाम चेंज कर दिया गया था।
तीसरा इसका एडिशन आया था अभी फ्यूचर ऑफ जॉब्स रिपोर्ट का, और इसमें बताया कि 2025 तक कोरोना जो है बहुत सारी, मतलब करोड़ों में 8-9 करोड़ जो है जॉब से खा जाएगा। ग्रेट रीसेट प्रोजेक्ट जो है वो भी इससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये इसी के रिगार्डिंग है कि कोविड से जो क्राइसिस आया है उसके बाद दोबारा से कैसे रीसेट करें, कैसे खड़ा करें इकोनॉमी को। तो ये थीम है ग्रेट रीसेट 2021 वाले एनुअल मीटिंग की। और सेपी जो है ये 2015 में फाउंड किया गया था और लॉन्च हुआ था 2017 में, डावोस, डावोस स्विट्जरलैंड में ये हुआ था, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर जो है सेपी का वो नॉर्वे में है, ओस्लो जो उसकी कैपिटल नॉर्वे की, वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। कुछ जो मेजर रिपोर्ट जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पब्लिश करता है, energy transition index, global competitiveness index report and global IT report and INSEAD और कॉर्नेल यूनिवर्सिटी के साथ में मिलकर ये uh, जो है इंपॉर्टेंट रिपोर्ट और पब्लिश करता है। ग्लोबल जेंडर रिपोर्ट इसकी आती है, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट इसकी आती है, global travel and tourism report भी इसकी आती है। तो सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट जो पब्लिकेशंस या रिपोर्ट जो जारी करता है ना वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही है, याद रखना। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन UPSC ने इस पे पूछे हैं। नेक्स्ट है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड, एक बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है। क्या उसने टीसीएफडी को फाउंड किया, task force on climate related financial disclosure? और क्या इंडिया इसका मेंबर है एफएसबी का, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड का? तो इंडिया इसका मेंबर है, ये करेक्ट बात है। और इसी ने ही टीसीएफडी को भी एस्टेब्लिश किया है। सी बोथ इसका आंसर होगा। जैसा कि नाम बोल रहा है टास्क फोर्स है ये क्लाइमेट रिलेटेड फाइनेंशियल डिस्क्लोजर से, मतलब कुछ डिस्क्लोज करना है, बताना इंफॉर्मेशन। किस चीज की इंफॉर्मेशन है ये? देखो टीसीएफडी जो है दिसंबर 2015 में इस गोल के साथ में एस्टेब्लिश हुआ कि जो voluntary climate related financial risk disclosure करेंगी, मतलब जो बड़ी कंपनियां हैं, बड़े जो कॉर्पोरेट हाउसेज हैं, इंडस्ट्रीज हैं, वो अपने अपने जो है डिस्क्लोजर करेंगे, इंफॉर्मेशन देंगे कि भाई क्लाइमेट रिलेटेड क्या फाइनेंशियल रिस्क है उनसे, तो उसको वो डिस्क्लोजर करेंगे, क्योंकि बताना कोई नहीं चाहता है कि हम कितना रिस्क क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन इसमें वॉलंटरीली वो बताएंगे। तो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड ने इसको एस्टेब्लिश किया था। और ये जो टीएफसीडी है ये 32 मेंबर्स की एक ऑर्गेनाइजेशन है। इंडिया में जैसे विप्रो है, महिंद्रा ग्रुप है, ये इसके मेंबर्स हैं, इन्होंने साइन अप किया है टीएफसीडी के लिए। 32 इंडियन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इसके लिए साइन अप कर चुकी हैं। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी की जहां पर बात हो रही है और उसके लिए जो रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क्स हैं उनके लिए गोल्ड स्टैंडर्ड देता है टीएफसीडी, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है क्लाइमेट और इकोनॉमी से जुड़ा हुआ। और क्लाइमेट, फाइनेंशियल और इकोनॉमी से जुड़ा हुआ एक कॉमन मुद्दा हमेशा ही UPSC पूछता है। एफएसबी जो है ये इंटरनेशनल बॉडी है, ये मॉनिटर करता है और रिकमेंडेशन देता है किसके लिए, ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम के लिए। और जी ट्वेंटी की जो कंट्रीज हैं वो इसकी मेंबर हैं, इसके अलावा यूरोपियन कमीशन है, ठीक है।
इसको फंड कौन करता है? होस्ट और फंड कौन करता है इसको? वो बीआईएस करता है, बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट। ये वही है बेजल नॉर्म्स वाला, तो ये बेजल में ही है ये बोर्ड, स्विट्जरलैंड में, और स्विस लॉ के अंदर ही अंडर ही ये नॉट फॉर प्रॉफिट एसोसिएशन के रूप में एस्टेब्लिश हुआ है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड। नेक्स्ट है NSSF, national small saving fund. क्या ये 1999 में एस्टेब्लिश हुआ था कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के पार्ट के रूप में? तो ये बात गलत है, ये सीएफआई में नहीं एस्टेब्लिश हुआ है, ये पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया में हुआ है। पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया में एनएसएसएफ जो है वो एस्टेब्लिश किया गया था। और क्या इसको एडमिनिस्टर करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, जिसका डिपार्टमेंट है इकोनॉमिक अफेयर्स वाला, क्या वो इसको एडमिनिस्टर करता है? और क्या इसके लिए national small saving fund rules 2001 में आए थे, जो आर्टिकल 283 के बेसिस पे प्रेसिडेंट ने जारी किए थे? तो ये बात करेक्ट है, ये वाली करेक्ट बात है, पहला गलत हो गया क्योंकि ये पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया में है। तो आंसर इसका हो जाएगा ओनली 2। ये देखो अभी रिसेंटली क्या हुआ था, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक बार तो ये इन्फॉर्मेशन आ गई थी कि भाई वो रेट कट्स हो रहे हैं, लेकिन दोबारा उसको विड्रॉ कर लिया गया। तो उन्होंने कहा कि भाई ये जो स्मॉल सेविंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये कौन से होते हैं, जिस पर आम आदमी अपनी स्मॉल सेविंग्स लगाता है वो वाले हैं। अब ये 12 इंस्ट्रूमेंट होते हैं, अगर इनको क्लासीफाई करें तो 3 कैटेगरीज में कर सकते हैं। जैसे पोस्टल डिपॉजिट डिपॉजिट्स हैं, जिसमें सेविंग अकाउंट, आरडी खाता, recurring deposit, time deposit, monthly income scheme, ये भी होती हैं। ऐसे ही स्मॉल सेविंग सर्टिफिकेट हैं, एनएससी, किसान विकास पत्र हैं, वो सेविंग सर्टिफिकेट्स हैं। सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स हैं, जैसे कि सुकन्या समृद्धि स्कीम है, पीपीएफ स्कीम है और सीनियर सिटीजन्स की सेविंग स्कीम है, ये है। तो ये सारे स्मॉल सेविंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं और इन्हीं के रिगार्डिंग जो है ये रेट कट की बात आई थी, तो वो विड्रॉ कर लिया डिसीजन। अब ये जो रेट्स जो है ना इन इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर, ये क्वार्टरली अनाउंस करती है गवर्नमेंट कि भाई अगले क्वार्टर में हम इतना परसेंटेज देंगे, 7% देंगे, 6% देंगे, इस तरह से। एनएसएस एसएसएफ जो है वो पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया में स्टैब्लिश हुआ था 1999 में, और ये इसीलिए किया गया था कि भाई एक तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में अगर करते तो इससे पैसा निकालने के लिए हर बार जो है अप्रोप्रिएशन बिल और फिर अप्रोप्रिएशन एक्ट लाना पड़ता, और ये थोड़ा कम्बरसम प्रोसेस हो जाता है। तो अब ये सीधा जो है मिनिस्ट्रीज में डील करती है, एडमिनिस्टर करती है ministry, department of economic affairs करता है, और ये रूल्स उस पर लागू होते हैं। तो इस तरह से डायरेक्टली जो है ये जो फिस्कल डेफिसिट जो होता है गवर्नमेंट का, उसको ये इंपैक्ट नहीं करता है, क्योंकि ये पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया में है। नेक्स्ट है विंडहोक डिक्लेरेशन। ये किससे रिलेटेड है? बहुत इंपॉर्टेंट इशू है ये, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और रेलिवेंट है ये।
UPSC ज़रूर पूछ सकता है ये बात। क्लाइमेट चेंज से जुड़ा हुआ है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से जुड़ा हुआ है, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन से जुड़ा हुआ है या प्रेस फ्रीडम से जुड़ा हुआ है। तो इसका आंसर होगा प्रेस फ्रीडम। जिस बात को लेकर सबसे ज़्यादा चिंता जताई जा रही है एकेडमिशियंस में, इंटेलेक्चुअल लोगों में, थिंक टैंक्स में, खासकर इंडिया के लिए, वो है प्रेस फ्रीडम। प्रेस बिल्कुल जो है बायस्ड होकर काम कर रही है, ये बार बार इस तरह से चीज़ें जो है बताई जा रही हैं। तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे जो होता है तीन मई को होता है, हर साल होता है, और मेन सेलिब्रेशन जो है वो यूनेस्को करता है वैसे इंटरनेशनली। उन्नीस सौ तिरानवे में ये यूएन जनरल असेंबली ने इसको अडॉप्ट किया था और उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है जनरल कॉन्फ्रेंस हुई थी यूनेस्को की और नामीबिया में हुई थी, और वहाँ पर विंडहोक नाम की जगह है, तो विंडहोक डिक्लेरेशन लिया गया था फ्री, इंडिपेंडेंट और प्लूरलिस्टिक प्रेस के लिए, और खासकर जो लोकल जो प्रेस होती है उसके प्रोटेक्शन के लिए, मतलब उसके लिए जो एक तरह से अप्रिसिएशन की बात थी और वो गोल बनाया गया कि उसको स्ट्रॉन्ग बनाया जाए, तो विंडहोक डिक्लेरेशन वही था। तो यूनेस्को ने इसको अडॉप्ट किया और जनरल असेंबली ने इसको उन्नीस सौ तिरानवे से world press freedom day third May को कर दिया। इंडिया की हालत बहुत बुरी है, एक सौ अस्सी देशों में इंडिया का एक सौ बयालीसवां स्थान है, मतलब बहुत ही बुरी स्थिति है हमारी इस, इस मामले में कि हमारी प्रेस जो है वो फ्री प्रेस एक तरह से नहीं कही जा सकती है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। रिपोर्टर्स सेंस फ्रंटियर्स आरएसएफ जो है वो ये रिपोर्ट पब्लिश करती है और उसमें बताया गया है। इसके अलावा भी जो है बहुत बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूट्स ने इंडिया का जो कुछ चल रहा है, इंडिया में जो प्रेस की जो हालत है, जो बिकी हुई प्रेस बताई जाती है या टेलीविजन मीडिया है, वो तो बिल्कुल ही विश्वास करने लायक नहीं बचा है, तो उसके रिगार्डिंग बहुत क्रिटिसिज्म आया है और ये भी कहा है कि जो ट्रू जर्नलिस्ट हैं उनको डराया भी बहुत जा रहा है, ये भी इन इन सभी इंस्टीट्यूशन का कहना है। तो ये आज का लेसन था, बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज ये हैं एंड जोश देखे बना के रखिए, क्योंकि जो लंबी लड़ाई होती है ना उसमें इंसान थकता है। कभी भी आप एनर्जी लेवल को लगातार ऊंचा नहीं रख सकते हो, ना ही इंसान इमोशनली एक जैसा रह सकता है, ना ही वो मोटिवेशन के रूप में एक जैसा रह सकता है। लेकिन यही आपकी लड़ाई है, आपको हर दिन जो है अपने आप से बात करनी है और अपने आप को जो है हिम्मत में रखना है। आपका मन नहीं करेगा, शरीर टूटेगा, मेंटली आप हैरेस होंगे और डिमोटिवेट होंगे, लेकिन फिर भी आपको जोर लगाना है। ये वही टाइम है, जोर लगाकर अपनी एनर्जी कलेक्ट करके और अपनी तैयारी में झोंकनी है, यही आपका गोल होना चाहिए। बार बार अपने आप से आप बात कीजिए और जब तक ये चीज़ें जो है जिसको, जिसको कहते हैं ना कि ऑटोमेटिकली ना चल जाएं, रूटीन आपका, मोटिवेशन आपका, तैयारी आपकी रूटीन में ना आ जाए, रिदम में ना आ जाए, ऑटोमेटिक मोड पे ना चली जाए, तब तक आपको पुश करना पड़ेगा। दो तरीके होते हैं, या तो अपने आप सब चलता है, अपने मोटिवेशन, आपका प्लान, उसके हिसाब से आप जितना स्ट्रॉन्ग आपकी प्रैक्टिस है उसके हिसाब से ऑटोमेटिक चलती हैं चीज़ें। ऑटोमेटिक जब नहीं चल, चल पाती है तो मैनुअल करो। मैनुअल मतलब कि खुद से जोर लगाओ उस चीज़ के लिए, ये है। तो अगर आपको कुछ भी ऐसा फील होता है कि जहाँ लैग आ रहा है, जहाँ मैं डिमोटिवेट हो रहा हूँ, हो रहा हूँ या हो रही हूँ, तो वहाँ पर आपको पुश करना पड़ेगा। तो वो डर आपके अंदर होना चाहिए जो उसको पुश करे और बाद में वो चीज़ अपने आप ही एक रूटीन में बन जाए और वो आपकी जो प्रोग्रेस है उसी पे टिकी हुई है कि लगातार प्रोग्रेस हो और इफेक्टिव प्रोग्रेस हो, इफेक्टिव प्रैक्टिस हो पहले, और उस प्रैक्टिस से प्रोग्रेस आएगी और उसी से आपका कॉन्फिडेंस भी आएगा। आपका कॉन्फिडेंस हमेशा, सच्चा कॉन्फिडेंस हमेशा आपके कर्म से आता है। तो आपका कर्म जो है वो लगातार होता रहना चाहिए और ईमानदारी से होना चाहिए, खुद को धोखा कभी मत देना। Thanks a lot, keep watching to Amit.